जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का BA Semester Wala में। आज के इस क्लास में हम लोग कवर करेंगे BA 6 semester history. ये मेडिवल हिस्ट्री है आपका। पेपर का नाम है socio cultural and economic history of medieval India, 1700 ईस्वी से लेकर के 1900 ईस्वी तक, ठीक है। अच्छा, ये आपका एग्जाम हुआ है 2023-24 में। ये क्वेश्चन पेपर कहाँ है, कहाँ का है? महात्मा ज्योतिबा फूले रोहिलखंड यूनिवर्सिटी का ये क्वेश्चन पेपर है, ठीक है। चलें, आपके इसमें कुल 100 प्रश्न पूछे गए थे, ठीक है। कितने आप लोगों के सही हुए, जो भी छात्र छात्राएँ हैं, ठीक है, महात्मा ज्योतिबा फुले रोहिलखंड यूनिवर्सिटी के जो भी छात्र छात्राएँ होंगे, प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है आप लोग कमेंट करके ज़रूर बता देंगे आपकी, आपके 100 में से कितने प्रश्न सही हुए हैं, ठीक है। अभी जिनका एग्ज़ाम बाकी है, ठीक है, आप इस प्रश्न पत्र को कब तक देख सकते हैं भैया? देखिए 2025, 26, 27, 28, ठीक है। जब भी आपका एग्ज़ाम होगा आप इस क्लास को अटेंड कर सकते हैं, चिंता करने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, ठीक है। क्योंकि जो आपका socio cultural and economic history of medieval India है, इससे बाहर नहीं आता है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। आप भारत के किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, किसी भी राज्य से हो, आप इस क्लास को अटेंड कर सकते हैं, ठीक है। केवल आपका सब्जेक्ट और जो पेपर का नाम है वह सेम रहना चाहिए, ठीक है। चलिए ध्यान रखेंगे। पहला प्रश्न आपका इसमें पूछा गया था, रैयतवाड़ी व्यवस्था का आरंभ किसने किया? रैयतवाड़ी व्यवस्था का आरंभ थॉमस मुनरो ने किया था, ठीक है। पहला ऑप्शन राइट है आपका, सॉरी पहले के ऑप्शन नंबर ए राइट है, ठीक है। चलिए ध्यान रखेंगे। अगर आपके पास क्वेश्चन पेपर नहीं है तो आप Telegram Group JOIN कर लीजिएगा, वीडियो के ठीक नीचे आपको PDF मिलेगा, वहाँ से आप PDF डाउनलोड करके आप आराम से अपना, ठीक है, पढ़ सकते हैं। और जिनका एग्जाम बाकी है वो भी डाउनलोड कर लेंगे, और जिनका एग्जाम हो गया है, जिनके पास पेपर नहीं है, वो भी डाउनलोड करके अपना आंसर की मिला लेंगे, ठीक है। चले दूसरा प्रश्न आपका पूछा गया है, निम्नलिखित में से किसके बाद अंग्रेजों ने भारत में राजनीतिक शक्ति हासिल की? तो देखिए प्लासी का युद्ध जब हुआ था उसके बाद अंग्रेजों ने भारत में राजनीतिक शक्ति हासिल की थी। प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था, ध्यान रखेंगे, ठीक है। दूसरे का ऑप्शन नंबर ए राइट है। प्रश्न नंबर तीन आपका क्या पूछा गया था, किस वर्ष महारानी विक्टोरिया की घोषणा द्वारा भारत का प्रशासन ब्रिटिश को सौंप दिया गया था? तो अठारह सौ अंठावन में। सी ऑप्शन बिल्कुल राइट है आपका तीसरे का। चलिए चौथा प्रश्न आपका क्या पूछा गया था, भारत का पहला आधिकारिक जनगणना सर्वेक्षण किस वर्ष किया गया? तो यह किया गया था अठारह सौ इक्यासी में, बिल्कुल ए ऑप्शन राइट है आपका चौथे का। प्रश्न नंबर पाँच क्या पूछा गया है?
इसे मैं थोड़ा बड़ा करता हूँ, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर पाँच आपका पूछा गया था, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? भारत का जो प्रथम गवर्नर जनरल है वह विलियम बैटिंग था। सी ऑप्शन राइट आपका पांचवे का। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर छः आपका क्या पूछा गया था, ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी का गठन किस वर्ष किया गया? तो इसका गठन अठारह सौ उनतालीस में किया गया था। बी ऑप्शन राइट है आपका छठवें का। प्रश्न नंबर सात पूछा गया था, किस चार्टर द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी का चीन के साथ व्यापार का एकाधिकार समाप्त हो गया था? तो यह चार्टर एक्ट 1813 था। सी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए प्रश्न नंबर आठ क्या पूछा गया था, किस अधिनियम द्वारा बंगाल के गवर्नर को भारत का गवर्नर जनरल बनाया गया? तो यह अधिनियम था चार्टर एक्ट 1833। बी ऑप्शन राइट आपका आठवें का। प्रश्न नंबर नौ आपका इसमें पूछा गया था, चलिए ध्यानपूर्वक देखेंगे, किसने 1765 में ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल की दीवानी प्रदान की? तो यह मुगल सम्राट थे, ठीक है, मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय जो थे ये 1765 में ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल की दीवानी प्रदान कर दिए थे, ठीक है। बी ऑप्शन राइट है नवे का। चलिए दसवां प्रश्न आपका पूछा गया था इसमें, सहायक संधि किसके शासनकाल में लागू की गई थी? तो सहायक संधि लॉर्ड वेलेजी के शासनकाल में लागू की गई थी। बी ऑप्शन राइट आपका दसवें का। चलिए प्रश्न नंबर ग्यारह क्या पूछा गया है आपका, किसने सहायक संधि को स्वीकार नहीं किया? तो सहायक संधि को इंदौर के जो होलकर थे इन्होंने स्वीकार नहीं किया था, ठीक है। बी ऑप्शन राइट है आपका ग्यारह का। चलिए प्रश्न नंबर बारह आपका क्या पूछा गया है कि किसने सती प्रथा को समाप्त किया? तो सती प्रथा को समाप्त लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने किया था, बिल्कुल डी ऑप्शन राइट आपका बारह का। चलिए प्रश्न नंबर तेरह क्या पूछा गया है आपका, बंगाल में दासों के निर्यात पर किस पर प्रतिबंध लगाया गया? किस वर्ष, सॉरी किस वर्ष है, ठीक है। बंगाल में दासों के निर्यात पर, यानी जो दास होते थे उनको दूसरे देश में निर्यात कर देते थे, तो उस पर प्रतिबंध किस वर्ष लगाया गया था? तो सत्रह सौ नवासी में, बिल्कुल राइट आंसर है। आप लोग डेट भी लिख लीजिए जिनका एग्जाम बाकी है, ठीक है, जब भी आप इस क्लास को देखेंगे, बाईस जुलाई सत्रह सौ नवासी। प्रश्न नंबर चौदह क्या पूछा गया है, भारत में पहली रेलवे लाइन किस वर्ष शुरू की गई थी? भारत में पहली बार रेलवे लाइन अठारह सौ तिरपन में, बिल्कुल ए ऑप्शन राइट आपका चौदह का। प्रश्न नंबर पंद्रह पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन भारत का पहला वायसराय था? भारत के पहले वायसराय लॉर्ड कैनिंग थे, बिल्कुल सी ऑप्शन राइट आपका पंद्रह का। चलिए प्रश्न नंबर सोलह आपका क्या पूछा गया है, भारत में पहली रेल सेवा किस कंपनी ने शुरू की थी? तो ग्रेट इंडियन पेनिनसुला रेलवे ने। सी ऑप्शन बिल्कुल राइट है आपका सोलह का। प्रश्न नंबर सत्रह क्या पूछा गया है, poverty and the un British rule in India के लेखक कौन थे? तो इसके लेखक दादा भाई नौरोजी हैं, बिल्कुल डी ऑप्शन राइट है आपका सत्रह का। प्रश्न नंबर अट्ठारह पूछा गया है, ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? तो राजा राम मोहन राय थे, बिल्कुल बी ऑप्शन राइट है अट्ठारह का। प्रश्न नंबर उन्नीस आपका क्या पूछा गया है, बहुत ही शानदार प्रश्न है, हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ? तो यह अधिनियम अठारह सौ छप्पन में पारित हुआ था। ए ऑप्शन राइट है आपका उन्नीस का। प्रश्न नंबर बीस पूछा गया है, निम्नलिखित में से किस शासक ने ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी प्रदान की? अभी मैंने ऊपर पढ़ाया है, शाह आलम द्वितीय जो थे ये ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी प्रदान किए थे, ठीक है। चले, ये मुगल सम्राट थे शाह आलम द्वितीय। सी ऑप्शन राइट है बीस का। प्रश्न नंबर इक्कीस पूछा गया है, प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे? तो आत्माराम पांडुरंग थे। ए ऑप्शन राइट है इक्कीस का। प्रश्न नंबर आपका बाईस पूछा गया है, सत्य शोधक समाज के संस्थापक कौन थे? ज्योतिबा फूले सत्य शोधक समाज के संस्थापक थे। सी ऑप्शन बिल्कुल राइट है आपका। प्रश्न नंबर तेईस आपका क्या पूछा गया है, भारत की प्रमुख आर्थिक गतिविधियां कौन सी थीं? तो आर्थिक गतिविधियां कृषि पर आधारित थीं। ये ऑप्शन राइट है आपका तेईस का। चलिए चौबीस नंबर प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से किस शक्ति ने बंगाल के राजस्व प्रशासन में द्वैध शासन प्रणाली की शुरुआत की? तो ये ब्रिटिश थी। बी ऑप्शन बिल्कुल राइट है चौबीस का। प्रश्न नंबर पच्चीस पूछा गया है, किस गवर्नर जनरल ने अस्थायी बंदोबस्त लागू किया था? अस्थायी बंदोबस्त को लॉर्ड कॉर्नवालिस ने लागू किया था। ए ऑप्शन राइट है पच्चीस का। प्रश्न नंबर आपका छब्बीस इसमें पूछा गया है, अस्थायी बंदोबस्त किस वर्ष शुरू किया गया था? अस्थायी बंदोबस्त को सत्रह सौ तिरानवे में शुरू किया गया था। डी ऑप्शन राइट है छब्बीस का। प्रश्न नंबर सत्ताईस पूछा गया था, भारत में पुनर्जागरण का पिता किसे कहा जाता है? राजा राममोहन राय को, बिल्कुल ए ऑप्शन राइट है आपका सत्ताईस का। प्रश्न नंबर अट्ठाईस पूछा गया था, रामकृष्ण मिशन का संस्थापक कौन था? स्वामी विवेकानंद रामकृष्ण मिशन के संस्थापक थे। चलिए प्रश्न नंबर उनतीस क्या है आपका, आत्मीय सभा का संस्थापक कौन था? आत्मीय सभा का संस्थापक राजा राम मोहन राय थे। आत्मीय सभा की स्थापना अठारह सौ पंद्रह में हुई थी, ठीक है। चले प्रश्न नंबर तीस आपका क्या पूछा गया है, अस्थायी बंदोबस्त सबसे पहले कहाँ लागू किया गया था? अस्थायी बंदोबस्त को बंगाल में सबसे पहले लागू किया गया था। ये ऑप्शन राइट है आपका।
चले प्रश्न नंबर आपका इकतीस क्या पूछा गया है, ब्रिटिश शासन के दौरान किस उद्योग को बड़ा झटका लगा था? तो हथकरघा उद्योग, ठीक है, यानी हस्तशिल्प को, बी ऑप्शन राइट है आपका इकतीस का। चलिए प्रश्न नंबर बत्तीस आपका क्या पूछा गया है, भारत के औद्योगिकीकरण के पीछे ब्रिटिश सरकार का क्या उद्देश्य था? तो भारत से सस्ते दर पर कच्चे माल प्राप्त करना बिल्कुल, और ब्रिटिश निर्मित वस्तुओं को भारतीय बाजार में ऊंची कीमती कीमतों पर बेचना, तो दोनों आपका राइट है। तीसरा क्या है, कृषि के विकास पर ध्यान केंद्रित करना, ये आपका राइट नहीं है, ठीक है, इतने ईमानदार नहीं थे ससुरे सब, तो डी ऑप्शन राइट है आपका बत्तीस का। चलिए प्रश्न नंबर तैंतीस क्या है आपका, ब्रिटिश शासन के दौरान उत्पाद निर्यात, ठीक है, सॉरी उपज निर्यात है ये, ब्रिटिश शासन के दौरान उपज निर्यात अधिशेष का उपयोग किया गया था, तो डी ऑप्शन आपका राइट है, ठीक है, बाकी पढ़ लीजिएगा। ब्रिटिश सरकार के प्रशासनिक खर्च का पूरा करने के लिए, ठीक है, जो ब्रिटिश सरकार थी उसके प्रशासनिक खर्च को पूरा करने के लिए जो उत्पाद निर्यात है उसका अधिशेष का उपयोग किया जाता था। जो ब्रिटिश सरकार है उसके द्वारा लड़े गए युद्ध पर होने वाले खर्च को पूरा करने के लिए, ठीक है, और सी है ब्रिटिश निर्यात की मात्रा को बढ़ाने के लिए, तो डी ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट है तैंतीस का। प्रश्न नंबर चौंतीस आपका इसमें पूछा गया था, ब्रिटिश शासन के दौरान कृषि में स्थिरता का मुख्य कारण क्या था? तो भूमि जो था, भूमि अस्थायित्व प्रणाली, ठीक है, ध्यान रखेंगे, भू land tenure system, C option right है आपका। चले प्रश्न नंबर पैंतीस पूछा गया है, जमींदार के मुख्य हित क्या थे? यानी जमींदार के मुख्य हित में क्या थे? तो किराया वसूल करते थे, ये ऑप्शन राइट है आपका पैंतीस का। प्रश्न नंबर थर्टी सिक्स क्या है आपका, भारत में पहली ट्रेन कब चली? भारत में पहली ट्रेन अट्ठारह सौ तिरपन में चली थी, ये तो सही है, लेकिन कब चली थी? सोलह अप्रैल को, ठीक है, देखिए डेट भी याद रखिएगा क्योंकि डेट भी आपके पूछे जाते हैं, सोलह अप्रैल अट्ठारह सौ तिरपन। प्रश्न नंबर सैंतीस क्या है आपका, भारत की पहली ट्रेन ने कितनी दूरी तय की थी? तो भारत की पहली ट्रेन ने चौंतीस किलोमीटर की दूरी तय की थी, बी ऑप्शन राइट है। प्रश्न नंबर थर्टी एट है, अड़तीस नंबर प्रश्न है, किस गवर्नर जनरल के शासनकाल में भारत में रेलवे लाइन की स्थापना की गई थी? तो लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में भारत में रेलवे लाइन की स्थापना करी गई थी, डी ऑप्शन राइट है। प्रश्न नंबर उनतालीस पूछा गया है, किस वर्ष आर्य समाज की स्थापना हुई? आर्य समाज की स्थापना अठारह सौ पचहत्तर में हुई थी, बिल्कुल सी ऑप्शन राइट है उनतालीस का।
प्रश्न नंबर चालीस आपका क्या पूछा गया है, बहुत ध्यानपूर्वक देखेंगे। देखें, कौन लोकहितवादी उपनाम से जाना जाता है? तो जो आपके गोपाल हरि देशमुख जी हैं, इनको लोकहितवादी के उपनाम से जाना जाता है। ये ऑप्शन राइट है चालीस का। प्रश्न नंबर इकतालीस पूछा गया है, अवध कमर्शियल बैंक कब स्थापित हुआ? तो इसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ इक्यासी में, सी ऑप्शन राइट है। चले प्रश्न नंबर बयालीस पूछा गया है, जनरल बैंक ऑफ इंडिया कब स्थापित हुआ? तो सत्रह सौ छियासी में, बी ऑप्शन राइट है बयालीस का। प्रश्न नंबर तिरालीस क्या पूछा गया है, गुलामगिरी के लेखक कौन थे? तो गुलामगिरी के लेखक भैया आपके महात्मा ज्योतिबा फूले थे, बी ऑप्शन राइट है तिरालीस का। प्रश्न नंबर चौवालीस पूछा गया है, निम्नलिखित में से किसने कहा था कि अच्छी सरकार स्वशासन का विकल्प नहीं है? तो स्वामी दयानंद सरस्वती ने कहा था, सी ऑप्शन राइट है आपका चौवालीस का। चलिए प्रश्न नंबर पैंतालीस क्या पूछा गया है, भारत में स्थापित प्रथम बैंक का क्या नाम था? तो बैंक ऑफ हिंदुस्तान था, ठीक है, सत्रह सौ सत्तर में इसकी स्थापना हुई थी बैंक ऑफ हिंदुस्तान की। चलिए प्रश्न नंबर छियालीस क्या पूछा गया है, बैंक ऑफ हिंदुस्तान के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? तो बैंक की स्थापना यूरोपीय प्रबंधन के तहत कलकत्ता में की गई थी, बिल्कुल। अठारह सौ उनतीस बत्तीस में इसका परिसमापन कर दिया गया, तो बिल्कुल सी ऑप्शन राइट हो जाएगा दोनों। प्रश्न नंबर सैंतालीस है, किसने कहा था वेदों की ओर लौटो? वेदों की ओर लौटो का नारा स्वामी दयानंद सरस्वती ने दिया था, बी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर अड़तालीस क्या पूछा गया, फोर्टी एट नंबर, भारत का सबसे पुराना ज्वाइंट स्टॉक बैंक कौन सा है? तो यह इलाहाबाद बैंक है, ए ऑप्शन राइट है आपका अड़तालीस का। प्रश्न नंबर उनचास क्या है, ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना पहला प्रेसिडेंसी बैंक कहाँ स्थापित किया? सूरत में, डी ऑप्शन राइट है आपका। पचास नंबर प्रश्न है, सत्यार्थ प्रकाश के लेखक कौन थे? स्वामी दयानंद सरस्वती सत्यार्थ प्रकाश के लेखक थे, ए ऑप्शन राइट है। प्रश्न नंबर इक्यावन है, पंजाब नेशनल बैंक किस वर्ष स्थापित हुआ था? तो अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में पंजाब नेशनल बैंक की स्थापना हुई थी, सी ऑप्शन राइट है इक्यावन के। प्रश्न नंबर बावन आपको पूछा गया, किस बैंक को भारतीय स्टेट बैंक के रूप में नामित किया गया था? तो इंपीरियल बैंक को, ठीक है, भारतीय स्टेट बैंक के रूप में नामित किया गया था, बी ऑप्शन राइट है आपका बावन का। प्रश्न नंबर तिरपन पूछा गया है, बंगाल में ईस्ट इंडिया कंपनी का मुख्यालय कहाँ स्थित था? तो फोर्ट विलियम में, सी ऑप्शन बिल्कुल राइट है तिरपन का।
प्रश्न नंबर 54 है, चौवन नंबर प्रश्न आपका पूछा गया था, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के शासनकाल में किसने सद दीवानी अदालत की स्थापना की? किसने करी थी बताइए? बिल्कुल वारेन हेस्टिंग्स ने। सी ऑप्शन राइट है आपका चौवन का। चलिए प्रश्न नंबर आपका पचपन पूछा गया है, ब्रिटिश संसद में सदस्य बनने वाले पहले भारतीय कौन थे? दादा भाई नौरोजी थे। ए ऑप्शन राइट है आपका पचपन का। प्रश्न नंबर छप्पन पूछा गया है, ब्रिटिश सरकार ने भारत पर सीधे शासन करना कब शुरू किया? सिपाही विद्रोह के बाद। डी ऑप्शन आपका राइट है छप्पन का। प्रश्न नंबर संतावन क्या है, निम्नलिखित में से किसे भारत का मार्टिन लूथर के नाम से जाना जाता है? तो मार्टिन लूथर के नाम से स्वामी दयानंद सरस्वती को जाना जाता है। सी ऑप्शन राइट है संतावन का। प्रश्न नंबर अंठावन है, ब्रह्म समाज की स्थापना किस वर्ष हुई? 1828 में हुई। ए ऑप्शन राइट है आपका अट्ठावन का। प्रश्न नंबर उनसठ पूछा गया है, अठारह सौ उनतीस में अंग्रेजों को सती प्रथा को रोकने के लिए किसने मनाया? तो राजा राम मोहन राय ने मनाया था। ए ऑप्शन राइट है आपका उनसठ का। प्रश्न नंबर साठ आपका पूछा गया है, इसमें अंग्रेजों ने भारत में रेलवे की शुरुआत किस उद्देश्य से की थी? तो ब्रिटिश व्यापार और प्रशासन को सुगम बनाने के लिए, ठीक है, बी ऑप्शन राइट है आपका साठ का। प्रश्न नंबर इकसठ क्या पूछा गया, रैयतवाड़ी व्यवस्था सबसे पहले किस जिले में शुरू की गई की गई थी? तो जिला दिया है आपका, यहाँ पर राज्य देना चाहिए था, ठीक है, बम्बई है, बी ऑप्शन राइट है आपका। चले प्रश्न नंबर सिक्सटी टू क्या है, बासठ नंबर। चले बासठ नंबर प्रश्न है आपका, बंगाल में प्रशासन की दोहरी व्यवस्था किसने लागू की थी? तो रॉबर्ट क्लाइव ने लागू की थी। ए ऑप्शन राइट है आपका। प्रश्न नंबर सिक्सटी थ्री है, ब्रिटिश नील बागान मालिकों की क्रूरता को उजागर करने के लिए लिखा जाने वाला बंगाली नाटक कौन था? तो नील दर्पण था। सी ऑप्शन राइट है आपका तिरसठ का। चलिए प्रश्न नंबर आपका चौंसठ क्या पूछा गया है, poverty and un British rule in India कब प्रकाशित हुई? तो इसका प्रकाशन 1901 में हुआ था, बिल्कुल A option, sorry option number B right है आपका चौंसठ का। प्रश्न नंबर पैंसठ क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा ब्रिटिश अधिकारी स्थानीय स्वशासन से संबंधित है? तो जो लॉर्ड रिपन है स्थानीय स्वशासन से संबंधित है, डी ऑप्शन राइट है। प्रश्न नंबर सिक्सटी सिक्स छाछठ नंबर, रेगुलेटिंग एक्ट कब पारित हुआ था? 1773 में। सी ऑप्शन राइट है आपका छाछठ का।
प्रश्न नंबर सड़सठ है, सिक्सटी सेवन, निम्नलिखित में से किसने विधवा पुनर्विवाह के लिए प्रमुखता से संघर्ष किया और उसे वैध बनाया? Ishwar Chandra Vidyasagar ji, C option right है आपका सिक्सटी सेवन। प्रश्न नंबर सिक्सटी एट, अड़सठ नंबर, ब्रह्म समाज किस सिद्धांत पर आधारित है? एकेश्वरवाद, ए ऑप्शन राइट है आपका अड़सठ का। ये मॉडल पेपर में भी सारे प्रश्न आपको बताए गए थे, पता नहीं आप लोगों ने देखा था कि नहीं। चले कोई बात नहीं। निम्नलिखित में से कौन प्रार्थना समाज से संबंधित नहीं था? तो जो देवेंद्र नाथ टैगोर हैं ये प्रार्थना समाज से संबंधित नहीं है, ठीक है, डी ऑप्शन राइट है उनहत्तर का। चलिए प्रश्न नंबर आपका सत्तर क्या है? अलीगढ़ आंदोलन किसने आरंभ किया? सर सैयद अहमद खान ने, सी ऑप्शन बिल्कुल राइट है आपका। प्रश्न नंबर इकहत्तर पूछा गया है, मिर्जा गुलाम अहमद ने अठारह सौ नवासी में स्थापना की थी, किसकी स्थापना? अहमदिया आंदोलन की स्थापना, ये ऑप्शन राइट है। प्रश्न नंबर सेवेंटी टू है, बहत्तर नंबर, सर सैयद अहमद खान ने साइंटिफिक सोसाइटी की स्थापना कब की? अठारह सौ चौंसठ में, बी ऑप्शन राइट है आपका बहत्तर का। प्रश्न नंबर आपका सेवेंटी थ्री है, तिहत्तर नंबर, तुहाफल उल मुवाहिदीन के लेखक कौन थे? राजा राम मोहन राय थे, ठीक है। अच्छा, इसको कब लिखे थे? 1803 में लिखे थे, ठीक है, ये ऑप्शन राइट है आपका तिहत्तर का। प्रश्न नंबर चौहत्तर आपको क्या पूछा गया है? भारत में वहाबी आंदोलन किसने आरंभ किया? वहाबी आंदोलन को सैयद अहमद राय बरेली ने, बरेलवी ने, ठीक है, ये ऑप्शन राइट है चौहत्तर का। प्रश्न नंबर सेवेंटी फाइव है, यानी पचहत्तर नंबर प्रश्न आपको क्या पूछा गया है? वहाबी आंदोलन किस वर्ष में शुरू किया गया था? वहाबी आंदोलन 1820 में शुरू किया गया था। प्रश्न नंबर छिहत्तर है, टीटू मीर का संबंध है, किससे संबंध है? सिपाही विद्रोह से, बी ऑप्शन राइट है आपका छिहत्तर का। प्रश्न नंबर सतहत्तर पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य ब्रिटिश सहायक संधि का पहला शिकार बना? Hyderabad, C C option right, Hyderabad को जो निजाम थे, ठीक है, हैदराबाद के निजाम आपके ये ब्रिटिश सहायक संधि के पहले शिकार थे, सी ऑप्शन राइट है। प्रश्न नंबर अठहत्तर है आपका, निम्नलिखित में से किस राज्य को सबसे पहले लॉर्ड डलहौजी ने हड़प सिद्धांत के तहत अपने कब्जे में लिया था? तो यह आपका सतारा था, बी ऑप्शन राइट है आपका अठहत्तर का। प्रश्न नंबर उन्यासी है, शारदा एक्ट का संबंध है, शारदा एक्ट का संबंध बाल विवाह की रोकथाम से है, ए ऑप्शन राइट है आपका।
प्रश्न नंबर अस्सी क्या पूछा गया है, संयुक्त प्रांत में देवबंद आंदोलन आरंभ हुआ, कब हुआ था? अठारह सौ छियासठ ईस्वी में। डी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर इक्यासी पूछा गया है, फराजी आंदोलन की शुरुआत किसने की? फराजी आंदोलन की शुरुआत हाजी शरीयतुल्लाह ने की थी। ये ऑप्शन राइट है इक्यासी का। प्रश्न नंबर बयासी है, भारत का पहला बैंक कब स्थापित हुआ? तो सत्रह सौ सत्तर में, ठीक है, भारत का पहला बैंक स्थापित हुआ था, बैंक ऑफ हिंदुस्तान, ठीक है, चलिए ध्यान रखेंगे। प्रश्न नंबर तिरासी आपका, थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किसने की? थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना मैडम एच पी ब्लावात्स्की ने की थी। ये ऑप्शन राइट है आपका तिरासी का। प्रश्न नंबर आपका चौरासी, चौरासी नंबर प्रश्न है, दारुल उलूम की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो इसकी स्थापना मौलवी हुसैन अहमद के द्वारा की गई थी। बी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर पचासी पूछा गया था, भारत में महिला आंदोलन किसकी प्रेरणा से आरंभ हुआ? ज्योतिबा फूले की। डी ऑप्शन राइट है। प्रश्न नंबर छियासी आपका क्या पूछा गया है, भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी की सफलता में मुख्यतः किसका श्रेय था? तो एनी बेसेंट का। ए ऑप्शन राइट है। प्रश्न नंबर सत्तासी है, निम्न में से किसका मुख्य उद्देश्य पिछड़े वर्गों का उत्थान करना था? तो सत्यशोधक समाज का पिछड़े वर्गों का उत्थान करना था। बी ऑप्शन राइट है। प्रश्न नंबर अट्ठासी आपका पूछा गया है, अठारह सौ सत्तावन का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम आरंभ हुआ मेरठ से। बिल्कुल सी ऑप्शन राइट है आपका अट्ठासी का। प्रश्न नंबर नवासी है, अठारह सौ सत्तावन में भारत का गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड कैनिंग। बिल्कुल सी ऑप्शन राइट है। प्रश्न नंबर नब्बे क्या है, थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना कहाँ हुई? अड्यार में हुई। ए ऑप्शन राइट है। प्रश्न नंबर इक्यावन है, लाहौर में दयानंद एंग्लो वैदिक कॉलेज की स्थापना की लाला हंसराज ने। बी ऑप्शन राइट है इक्यानवे का। प्रश्न नंबर बानवे क्या पूछा गया, निम्नलिखित में से किस संगठन ने शुद्धि आंदोलन का समर्थन किया? शुद्धि आंदोलन का समर्थन आर्य समाज ने किया था। ए ऑप्शन राइट है आपका बानवे का। प्रश्न नंबर तिरानवे आपका पूछा गया, अठारह सौ चौंतीस में किसने कहा था कि सूती वस्त्र बुनकरों के कंकाल भारत के मैदान को बदरंग कर रहे हैं? तो यह विलियम बेंटिंक ने कहा था। बी ऑप्शन राइट है।
चलिए प्रश्न नंबर चौरानवे क्या था? स्वामी विवेकानंद ने किस वर्ष विश्व धर्म संसद में भाग लिया था? अठारह सौ तिरानवे में, ठीक है, अठारह सौ तिरानवे में स्वामी विवेकानंद ने विश्व धर्म संसद में भाग लिया था। प्रश्न नंबर पंचानवे क्या पूछा गया है? कर्मयोग और राजयोग के लेखक कौन थे? तो कर्मयोग एवं राजयोग के लेखक कौन थे बताइए भैया? बिल्कुल Swami Vivekananda, C option right आपका पंचानवे का। प्रश्न नंबर छियानवे क्या है? उन्नीसवीं शताब्दी में महान पारसी समाज सुधारक कौन थे? Sir Jamsetji, A option right है। प्रश्न नंबर सत्तानवे है, संतानवे नंबर, ईश्वरचंद विद्यासागर द्वारा प्रकाशित साप्ताहिक पत्रिका का नाम क्या है? सोम प्रकाश है, सी ऑप्शन राइट है आपका संतानवे का। प्रश्न नंबर अंठानवे पूछा गया था, अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में ईश्वरचंद विद्यासागर ने कौन सा सामाजिक सुधार किया? तो हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम में, ठीक है, ए ऑप्शन राइट है अंठानवे का। प्रश्न नंबर निन्यानवे क्या है? निम्नलिखित में से कौन सा भू राजस्व समझौता सबसे पहले ग्राम समुदाय के साथ संपन्न हुआ? तो महालवाड़ी व्यवस्था, बी ऑप्शन राइट है निन्यानवे का। प्रश्न नंबर हंड्रेड है, महालवाड़ी बंदोबस्त की प्रणाली किसने आरंभ की? होलकर, होलकट मैकेंजी ने, ठीक है, बी ऑप्शन राइट है आपका हंड्रेड का। कितने प्रश्न आपके सही हुए हैं कमेंट कर दीजिएगा, और जिनका एग्जाम नहीं हुआ या प्रश्न पत्र आप जब भी देख रहे हैं याद रखिएगा बहुत ही हेल्पफुल है। अगर आपने पूरा देखा है तो गारंटी है मेरी आपका एग्जाम काफ़ी शानदार जाएगा, ठीक है। और जो आप लोगों ने मुझे सब्सक्राइब करके मेरे चैनल को सपोर्ट और प्यार दिया है, आप लोगों का तहे दिल से धन्यवाद, ठीक है। जय हिंद, जय भारत।